हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ moong dal ka halwa, जो कि मैंने बहुत ही जल्दी, बहुत ही झटपट बनाया है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर आपको बताते हैं कि ये मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हम एक पैन को गरम कर लेंगे और उसमें डालेंगे 1 कप मूंग की दाल। मूंग की दाल को मैंने अच्छे से धो लिया था और फिर पंखे के नीचे आधे घंटे के लिए सुखा लिया था। तो ये अच्छे से सूख चुकी है। उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हो गए हैं, ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी है और कलर भी इसका चेंज होने लगा है। तो गैस को ऑफ़ करके इसे ठंडा कर लेंगे और फिर हम मिक्सर के जार में डाल के इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। और फिर हम उसी पैन को दोबारा गरम करेंगे और उसमें 1/2 कप हम घी डालेंगे और उसके बाद हम ये जो पाउडर बनाए थे मूंग दाल की वो डाल देंगे और फिर इसे थोड़ी देर के लिए चला लेंगे। तो गैस के फ्लेम को हम लो टू मीडियम पर ही रखे रहेंगे और इसे चलाते रहेंगे। तो मूंग की दाल को आपको भिगोने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसे बस धोकर आप पंखे के नीचे या धूप में भी सुखा सकते हैं और फिर इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसे तब तक चलाना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज ना होने लगे। तो ये देखिए हल्का चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें 1/2 कप चीनी डालेंगे। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और चीनी डालने के बाद हम फिर से इसे थोड़ी देर के लिए चलाएंगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें 1.5 कप दूध डालेंगे और गैस के फ्लेम को हम लो टू मीडियम पर ही रखे रहेंगे और इसे चलाते जाएंगे। तो इसी तरह से हम इसे चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। और फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे और फिर हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। इसे हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसका जो दूध है वो अच्छे से इसमें एब्ज़ॉर्ब हो जाए और फिर इसमें से घी अलग होने लगे, तब तक हमको चलाना है। तो ऊपर से हम थोड़े से Dry fruits डाल देंगे इसमें और आप अपने मनपसंद का कोई भी Dry fruits इसमें डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा ड्राई होने लगा है, लेकिन अभी भी हमें इसे चलाते रहना होगा।
तो देखिए, इसको चलाते हुए कम से कम सात मिनट हो चुके हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे चला रहे थे और इसमें से घी भी अलग होने लगा है। तो ये हमारा moong dal ka halwa बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट तैयार हो जाती है और मूंग दाल को भिगोने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.